दोस्तों, मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और आप चाहते हैं मेरी वीडियो अपलोड होते ही आपके पास मैसेज आ जाए तो बेल आइकॉन को भी ऑन कर दीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं Amit Kudwal आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे चैनल में। और आज मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं, ऐसी जानकारी जो जानकारी आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहेगी। Navamansh कुंडली, Navamansh कुंडली जिसे हम जानते हैं D9 के नाम से। देखिए जो जो ये चार्ट्स हैं कुंडली के अंदर, जो लग्न कुंडली है उसके अलावा जो हम चार्ट्स देखते हैं उसमें D1 तो लग्न कुंडली कहलाती है। मैं आपको ये चीज क्लियर कर दूं कि भाई D1 है तो वो लग्न कुंडली कहलाएगी। और इसके अलावा D7 जो है उसके लिए देखते हैं हम संतान, संतान से रिलेटेड अगर चीज देखनी है तो D7 में देखते हैं। और ये पांचवें घर से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन है वो, यानी इस घर की डीप स्टडी की बात हो रही है। और D9 यानी ये सप्तम घर की अगर लाइफ पार्टनर की बात करें तो Navamansh कुंडली देखी जाती है। देन उसके बाद D10 प्रोफेशन के लिए जो कुंडली देखी जाती है वो देखी जाती है D10, जिसे हम ये टेंथ हाउस भी कहते हैं। और D1 से लेकर D64 तक चार्ट होते हैं जिसमें आप बहुत ज्यादा डीपली स्टडी कर सकते हैं किसी भी पॉइंट को लेकर। एनालाइज में काफी समय लगता है, लेकिन आप बहुत सी बातों का बिल्कुल सटीक प्रिडिक्शन कर सकते हैं। मतलब उसके लिए समय जरूर लगता है, लेकिन डीप स्टडी की जा सकती है इन चार्ट्स के माध्यम से। तो ये D9 आखिर क्या है वो मैं आज आपको बिल्कुल, मतलब बिल्कुल ये समझ लीजिए आप, हर चीज आपके दिमाग में क्लियर हो जाएगी कि ये है क्या। अभी कुछ समय पहले एक कुंडली आई थी मेरे पास प्रेडिक्शन के लिए, तो उसमें वो व्यक्ति काफी परेशान थे क्योंकि उनके सातवें घर के अंदर नीच के चंद्रमा बैठे थे। तो काफी ज्योतिषियों ने उन्हें कह भी दिया कि भाई आप इसका उपाय कीजिए, ये कीजिए, पूजा करवाइए। और मैंने उनसे सीधा सा पूछा कि भाई आपके जो रिलेशन है उसमें क्या प्रॉब्लम है, तो उन्होंने साफ मना करा, बोले सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी तक तो बहुत अच्छी चल रही है लाइफ। तो जब मैं इस हाउस के अंदर यानी कि अब D9 जब मैंने ओपन करा तो उसमें लगन की स्थिति और सातवें घर की स्थिति D9 में बहुत ही अच्छी थी, साउंड पोजीशन थी, कोई मारक ग्रह नहीं थे। तो बिल्कुल क्लियर हो गई वो चीज कि जो चीज ऊपर दिख रही है D9 में जब वो अच्छी पोजीशन में आ गई तो उस कंडीशन में उस घर से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम नहीं मिलेगी। तो आज मैं समझाऊंगा आपको Navamansh क्या होता है। देखिए मैं आपको सबसे पहले Navamansh समझाने से पहले क्लियर कर दूं, ये जितने भी D9, D1, D7 और D10 ये चार्ट होते हैं, ये उस हाउस की डीप स्टडी के लिए होते हैं। बाकी होलसोल लाइफ के लिए लग्न कुंडली ही होती है। ये मैंने लग्न कुंडली यहां पर बनाई है, छह नंबर से स्टार्ट है ये लग्न कुंडली, तो कन्या लग्न की है कुंडली बनी।
और इस लग्न कुंडली के आधार पर मैं आपको समझाऊंगा कि Navamansh कुंडली कैसे देखी जाती है। अब देखिए, सबसे पहले आप इस चीज को समझ लीजिए, लग्न कुंडली से हम लोग गोचर देखते हैं, लग्न कुंडली से हम लोग रत्न डिसाइड करते हैं, Navamansh से नहीं करते, ये ध्यान रखिएगा आप। लग्न कुंडली से हम दशा और अंतरदशा की पोजीशन देखते हैं, उसके अनुसार हमारे ऊपर ग्रहों का क्या प्रभाव पड़ेगा वो देखते हैं। और लग्न कुंडली से हम पूरी लाइफ देखते हैं, होल सोल सारी बातें लग्न कुंडली से देखते हैं। और पर्टिकुलर किसी एक हाउस की अगर डीप स्टडी करनी हो तो Navamansh को चुना जाता है या फिर Dshamash को चुना जाता है। इस तरीके से हम चार्ट्स को चुनते हैं। तो आज मैं समझाऊंगा आपको Navamansh, क्योंकि ये जो सीरीज चल रही है उसमें मैंने आपको बताया था कि लाइफ पार्टनर कैसा होगा, लाइफ पार्टनर से बनेगी या नहीं बनेगी, जीवन साथी कैसा होगा, उसके लिए हम Navamansh देखते हैं, सातवें घर की डीप स्टडी करते हैं। तो इस सातवें घर की डीप स्टडी करने का मतलब हुआ इस घर से रिलेटेड हमें रिजल्ट्स कब देखने हैं, ये इस चीज को भी आप समझ लीजिए। बाहर से बेस्ट है लग्न में, यानी सातवें घर को आपने देखा कि सातवें घर का मालिक छह आठ बारह में नहीं है, नीच का नहीं है और उसकी अच्छी पोजीशन बनी हुई है, मान लीजिए वो भाग्य स्थान में बैठ गया है और यहाँ कोई मारक ग्रह भी नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको D9 में जाने की जरूरत नहीं है। यानी बाहर से ही बाहर से ही हमें ये कंफर्म हो गया कि इस कुंडली में जो सातवें घर का मालिक है, लाइफ पार्टनर है, वो अच्छा है। अब सातवें घर में अगर आपको लग रहा है कि कोई मारक ग्रह बैठा है या सातवें घर का मालिक खुद छह आठ बारह में बैठ गया या सातवें घर का मालिक अस्त हो गया, ऐसी कंडीशन आपको यहां पर दिख रही है, तो उस कंडीशन में आपको Navamansh कुंडली में अंदर एंट्री करनी है, उसके बाद ही आप अंदर एंटर, एंट्री करिएगा। और मान लीजिए आपने देखा कि यहाँ पर मारक ग्रह भी बैठे हैं और Navamansh का खुद माल, यहाँ लग्न कुंडली का खुद मालिक उठकर आठवें घर में बैठ गया, तो उस कंडीशन में आप Navamansh कुंडली ओपन कीजिए। वैसे सभी कुंडलियों में Navamansh बनी हुई आती है, नहीं तो वो सॉफ्टवेयर से आप देखेंगे दो चार तो उनमें आपको Navamansh वाला ऑप्शन भी मिलेगा। Navamansh कुंडली का आप समझ लीजिए, Navamansh कुंडली में आपको ना गोचर देखना है ना रत्न डिसाइड करना है। Navamansh में अगर कोई ग्रह आपका बलहीन है तो उसका रत्न धारण नहीं किया जाता, वो लग्न से ही किया जाता है। दशा अंतरदशा नहीं देखनी है, पूरी लाइफ नहीं देखनी है। और डिविजनल चार्ट में कभी भी डिग्री नहीं मिलेगी, ये आप फिक्स समझ लीजिए। क्यों? यहाँ जो ग्रहों के अंश हैं, यहाँ जो ग्रहों की पावर है, यहाँ जो ग्रहों की डिग्री है, लग्न में जो डिग्री है वो ही मानी जाती है Navamansh के अंदर भी। तो आप किसी भी डिविजनल चार्ट को जब ओपन करेंगे तो आपको उसमें डिग्रियां नहीं दिखेगी, क्योंकि जो लग्न में डिग्री है वो ही अंदर मानी जाती है। बात करते हैं हम क्या चीजें हमें देखनी है। तो मान लीजिए आपकी लग्न कुंडली तो ये थी, आपकी लग्न कुंडली जो थी वो ये बन रही थी। अब इस लग्न कुंडली को जब आपने ओपन करा, Navamansh में आप गए, एक ऑप्शन आता है सॉफ्टवेयर में, Navamansh में आप जाते हैं तो ये चेंज हो गई। एक एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए यही लग्न कुंडली जो है वो स्टार्ट हो गई है चार नंबर से।
यानी कर्क लग्न से स्टार्ट हो गई। तो यहाँ चार नंबर है तो यहाँ पांच नंबर होगा, यहाँ होगा छह, यहाँ होगा सात, यहाँ होगा आठ, यहाँ होगा नौ, यहाँ होगा दस, यहाँ होगा ग्यारह, यहाँ होगा बारह, यहाँ एक, यहाँ दो और यहाँ तीन। इस तरह से नंबर्स चेंज हो जाएंगे। अगर मान लीजिए छह नंबर की आपकी लग्न कुंडली है और Navamansh में भी छह नंबर से स्टार्ट है तो बहुत बढ़िया वर्गोत्तम Navamansh कहलाता है वो, और बहुत अच्छी पोजीशन होती है, सामने वाले का भाग्य बहुत अच्छा होता है। लेकिन अगर ये नंबर चेंज हो गए और आप अंदर कब जाएंगे, इस Navamansh को कब देखेंगे, जब आपको लगा कि अब बारहवें घर का मालिक जो गुरु है वो आठवें में बैठ गया, त्रिक भाव में चला गया उठ के, तब आपको Navamansh खोलनी है। और Navamansh जैसे ही आपने ओपन करी, क्योंकि आपको बाहर से लगा कि यहां पर इस घर की स्थिति अच्छी नहीं है, प्रॉब्लम हो सकती है, लाइफ पार्टनर से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, तो आपने जैसे ही Navamansh ओपन करा, कर्क लग्न की कुंडली बन गई। और कर्क लग्न की कुंडली बनी और आपने देखा कि कर्क लग्न, अब आपको इस लग्न कुंडली को भूल जाना है, बिल्कुल दिमाग से आप बाहर निकाल दीजिए लग्न कुंडली जो आपकी पुरानी थी उसको हटा दीजिए अपने दिमाग से। जैसे ही आप अंदर एंटर हुए तो आपको सिर्फ अब दो हाउस ही देखने हैं, आपको तीसरे हाउस पर नजर भी नहीं करनी है। ये देखिए, ये वाला हाउस और ये वाला हाउस। Navamansh में एंटर होने के बाद आपको दो घर देखने हैं, बस एक लग्न देखना है, एक सातवां घर देखना है। तो आपको क्या देखना है, सबसे पहले लग्न में बैठे हुए ग्रह देखने। इस लग्न कुंडली के अकॉर्डिंग नहीं, Navamansh में जो लग्न कुंडली ओपन हुई, Navamansh कुंडली जो ओपन हुई, उसमें आपको देखना है, वहीं पर उन ग्रहों से आपको कैलकुलेशन निकालनी है जैसे अपन लग्न में निकालते हैं। तो मान लीजिए इस चार नंबर से ये कुंडली स्टार्ट हो गई आपकी Navamansh के अंदर, और चार नंबर से स्टार्ट होने के कारण यहां पर आया दस नंबर। अब यहां पर दस, दस नंबर आने के कारण मान लीजिए एक एग्जांपल लेते हैं, यहां पर चंद्रदेव जो है वो यहां से उठे और उठकर यहां बैठ गए Navamansh में, तो आठ नंबर यहां पर लिखा है आपके Navamansh में, तो नीच के हो गए चंद्रमा। तो इस कंडीशन के अंदर यहां पर नेगेटिव पॉइंट मिलेगा एक, एक नेगेटिव पॉइंट मिल गया। और मान लीजिए आपने इस सप्तम घर को देखा और सप्तम घर के जो गुरु, यहां पर गुरु थे लग्न में, लेकिन यहां पर बने शनिदेव, और शनिदेव खुद उठकर छठे घर में बैठ गए Navamansh के अंदर, यहां बैठ गए। तो उस कंडीशन के अंदर एक और माइनस पॉइंट मिल गया, यानी लग्न के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये कुंडली खराब हो गई और सातवें घर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये कुंडली खराब हो गई। तो 50% खराब यहां हो गई, 50% यहां खराब हो गई, यानी 100% चांसेस बन गए लाइफ पार्टनर से रिलेटेड प्रॉब्लम क्रिएट होने के। इसी कंडीशन में अगर दसवें घर के शनिदेव यहां पर इस लग्न कुंडली में कहीं भी नीच हो गए, या फिर एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए Navamansh कुंडली में यहीं पर राहु देव बैठ गए तो वो हो गए मारक, क्योंकि चंद्रदेव के साथ कर्क राशि के साथ वो मारक होते हैं। तो राहु देव यहाँ बैठ गए तो यहाँ पर भी 50% नेगेटिव रिजल्ट मिल गए, भले ही चंद्रदेव यहाँ पर बैठे हो, उच्च के होकर बैठे हो, तो उस कंडीशन के अंदर भी यहाँ पर 50% नेगेटिव रिजल्ट मिल गए। इसी तरीके से आपको यहाँ पर भी देखना है, इस घर के अंदर मान लीजिए कोई ग्रह बैठा है, ऐसा ग्रह बैठा है जो मारक है। अगर 4 नंबर राशि की हम बात करें तो यहाँ पर बुध देव मारक हो जाते हैं, क्योंकि 12वां घर इन्हें मिला है, तीसरा घर मिला है। तो उस कंडीशन के अंदर अगर मान लीजिए यहाँ पर बुध देव बैठ गए तो भी एक मारक ग्रह यहाँ बैठा है तो भी माइनस पॉइंट मिलेगा। तो इस तरीके से आप Navamansh कुंडली में एंटर होकर ये पता कर सकते हैं कि वास्तव में जो लग्न में ऊपर सातवां घर शो कर रहा है, क्या Navamansh में ही वो स्थिति है। अब मान लीजिए ये जो 12 नंबर्स की राशि थी लग्न में, यहां पर पोजीशन बहुत अगर अच्छी है लग्न के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, सिर्फ सातवें घर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर स्थिति अच्छी है तो आपको Navamansh में पहली चीज तो जाना ही नहीं है। और अगर मान लीजिए यहां पर स्थिति खराब है तो आप Navamansh में गए और Navamansh में भी आपको स्थिति खराब मिली तो आपको Navamansh के ग्रहों की आपको पाठ पूजा नहीं करनी है, उनका सॉल्यूशन नहीं करना है। क्यों? क्योंकि पहली चीज, अगर लग्न में पोजीशन माइनस थी तभी आप Navamansh में अंदर एंटर हुए, तो लग्न में जो नेगेटिव ग्रह थे उनका आपको सॉल्यूशन करना है, उनका आपको समाधान करना है। Navamansh में जो नेगेटिव ग्रह दिखे, लग्न की पोजीशन दिखी, उसका सॉल्यूशन आपको नहीं करना है। और अगर आपके ऊपर ही कुंडली में मान लीजिए सातवां अगर अच्छा है तो आपको वैसे सॉल्यूशन की जरूरत नहीं है और ना Navamansh में अंदर एंटर होने की जरूरत है। Navamansh में तभी अंदर जाइएगा आप जब आपको बाहर से प्रॉब्लम दिख रही है। तो आपको क्या देखना है यहाँ पर, आपको दो घर देखना है। Navamansh में जैसे एंटर हुए दो घर देखना है आपको। पहला देखना है लग्न, लग्न की स्थिति क्या है वो देख लीजिए। लग्न कहीं यहाँ पर आपके इस कुंडली के अंदर जीरो डिग्री, खैर डिग्री तो यहाँ होगी होगी नहीं, लेकिन सूर्य के साथ कहीं बैठकर आसपास अस्त तो नहीं हो रहा है, या फिर लग्न कुंडली का मालिक नीच तो नहीं हो गया, या फिर लग्न के अंदर ही मारक ग्रह तो नहीं बैठ गए, या फिर सातवें घर का मालिक नीच तो नहीं हो गया, सातवें घर का मालिक छह आठ बारह में तो नहीं चला गया, सातवें घर का जो मालिक है वो तो कहीं नीच का नहीं हो गया, ये जो छठे घर लग्न जो है वो खुद छह आठ बारह में तो नहीं चला गया Navamansh में। तो ये सारे पॉइंट्स आप Navamansh में देखकर डिसाइड कीजिए कि जो ऊपर दिख रहा है वो अंदर भी वैसा ही है क्या। और अगर ऊपर बेकार दिख रहा है, अच्छा नहीं दिख रहा, पोजीशन अच्छी नहीं दिख रही और Navamansh में अच्छी हो गई, तो सारे पॉइंट फिर वहां पर पॉजिटिव हो जाते हैं, सकारात्मक हो जाते हैं। तो चार चीजें आपको देखनी है। लग्न में बैठे हुए ग्रह Navamansh के अंदर, लग्न के मालिक की स्थिति Navamansh में, सप्तम में बैठे ग्रह Navamansh में, सप्तम के मालिक की स्थिति Navamansh में। ये चार पॉइंट देखिए, और ये भी तब देखने हैं जब यहाँ सातवें घर की स्थिति खराब हो तब। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, रियल में अच्छी लगी हो, तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, नए व्यूअर हैं, पहली बार मेरे चैनल पर आए तो सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। मिलेंगे नई वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। Okay, thank you.